इतिहास की पुस्तक दूसरा भाग अध्याई 11 रहुबियाम का राज्ज रहुबियाम के वश में फिर आ जाए तब यहवा का यहवचन परमश्वर के भक्त शमायाह के पास पहुचा की यहुदा के राजा सुलेमान के पुत्र रहुबियाम से और यहुदा और बिन्यामिन के सब इस्राइलियों से कह यहवा यो कहता है कि अपने भाईयों पर चढ़ करके युद्ध न करो तुम अपने अपने घर लवड जाओ क्योंकि यह बात मेरी ही और से हुई है यहवा के ये वचन मान कर वे यारोबाम पर बिना चढ़ाई किये लवड गए सो रहुबियाम यरुशलेम में रहने लगा और यहुदा में बचाव के लिए ये नगर दुढ़ किये अर्थात, बेफलहेम, एताम, तको, बेचसुर, सोके, अदुलाम, गत, मारेशा, जीप, अदोरेम, लाकिश, आजेका, सोरा, अयलोन और हेबरोन जो यहुदा और बिन दुढ़ किया, और उसने दुढ़नगरों को और भी दुढ़ करके उनमें प्रधान ठहराए और भोजनवस्तु और तेल और दाखमदु के भंडार रखवा दिये, फिर एक-एक नगर में उसने ढाले और भाले रखवा कर उनको अत्यमत दुढ़ किया, यहुदा और बिन् लेविय अपनी चरायों और निजभूमी छोड़कर यहुदा और यरुशले में आ गए, क्योंकि यरोबाम और उसके पुत्रों ने उनको निकाल दिया था, कि वे यहवा के लिए याजक का काम न करे, और उसने उचे स्थानों और बकरों और अपने-पने बनाय हुए बच जी थे, वे अपने पित्रों के परमिश्वर यहुदा को बलिदान चढ़ाने के लिए यरुशलेम को आये, और उन्होंने यहुदा का राज्य स्थीर किया, और सुलेमान के पुत्र रहुबियाम को तीस वर्ष तक दुरुढ कराया, क्योंकि तीन वर्ष तक वे दाउद औ और सुलेमान की लीक पर चलते रहें, और रहुबियाम ने एक स्थीर को ब्याहा लिया, अर्थात महलत को, जिसका पिता दाउद का पुत्र, यरिमोत और माता ईशे के पुत्र, एलियाप की बेटी, अभी हैल थी, और उसने यूश शमर्याह और जाहम नाम पुत्र उत्पन हुए, और उसके बाद उसने अफशालों की नतीनी माका को बेहा लिया, और उससे अभीयाह, अत्ते, जीजा और शमोमीत उत्पन हुए, रहुबियाम ने अठाराह रानिया बेहा ली, और आठ रखे लिया रखी, और उसके अठाइस बेटे और साथ बेटिया उत्पन अब शालोम की नतिनी माका से वह अपनी सब रानियों और रखिलियों से अधीक प्रेन करता था सो रहुबियाम ने माका के बेटे अभिया को मुख्य और सब भायों में प्रधान इस मंसा से ठहरा दिया कि उसे राजा बनाए और वह समझ बूच कर काम करता था और उसने अपने सब पुत्रों को अलग-अलग करके यहुदा और बिन्याम इनके सब देशों के सब गढ़वाले नगरों में ठहरा दिया और उन्हें भोजनवस्तु बहुतायस से दे दी और उनके लिए बहुत सी स्त्रिया ढूंडी